नमस्कार स्वागत है आपका Self Study के चैनल में और आज हम अपने इस वीडियो में discuss करने वाले हैं भारत क्या रूस का समर्थन कर रहा है जैसे यूद जैसे चल रहा है रूस और उक्रेन के बीच में और भारत का जैसे समर्थन किया जा रहा है इंडिरेक्ली आप कह सकते हैं कि ज जितनी भी मीटिंगस में भारत ने जो क्या का है कि हम तो मतदान करने वाले हैं ही नी और हाली फिलाल में जैसे Quad की मीटिंग हुई थी, तुरंत बुलाई गई थी, जिसके अंदर चार देश हैं, भारत, अमेरिका, जबान, उस्टेलिया, जहां पर भारत के उपर कही न कहीं दबाव बनाने की कोशिश कही गई थी, अमेरिकी राष्टपती जोई विडन के दौर लेकिन भारत ने सापस बस शब्दों में बोल दिया कि ये रूस और युक्रेयन का आपसी मामला है, वो इस मामले को जैसे UN में वहिशा भारत ने कहता है कि डिप्लोमेटिक या फिर कहीं कि आपस में बैटकर बाचीत के दौरा इस समस्या को सुलजाया जाना चाहिए, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, तो देखे हाली में क्या है, जिनेवा के अंदर स्युंक्त राष्ट मानवा अधिकार परशद में मतदान देने से भारत ने हिस्सा ही नहीं लिया, या नहीं बना कर दिया वहां पर, और ये प्रिशद क्या थी, या फिर इस काउ पास किया है, तो भारत ने का, भाया, हम इससे दूर रहते हैं, हम कोई मतदान इसमें नहीं देने वाले हैं, क्लिर हुआ, और इस कदम से देखो, ये कब हाया हुआ, देखो, क्वार्ड मीटिंग हुई थी, क्वार्ड मीटिंग के बाद, जो ये थी, ये मीटिंग, Human Rights की ज इस बात को सुलजाये जा सकता है, बारत ने बोलने से मना कर दिया, क βह हम कुछ बोलने वाले हैं यी नहीं, इसके अलावा, भारत ने इस मीटिंग से तो एक कह सकते हैं, कि वो यहां से मतदान नहीं दिया, और कहां-कहां नहीं दिया, देखे, सिंगतराष्ट महासबा होग यहां पर भी मतदान देने से भारत ने मतलब कि हिस्सा लिया यह नहीं था यहां पर इसके अलावा क्या था यह अंतरराष्ट्य परमानु उर्जा एजनसी यानि इंटरनेशनल अटोमिक एनरजी एजनसी ने एक रिजोलुशन पास करना था और उसमें भी भारत ने हिस्सा नहीं लिया था यह क्यों था क्योंकि रूस ने युक्रेन के एक अटोमिक सेंट या फिर कहें कि परमानु संतर के उपर कबजा कर लिया था जो युक्रेन का सबसे बड़ा है फिर वहां से ये निउस आने लग गई हुई है अगर वहां पर नुकलेर पावर प्लांट में अगर आग लग गई है तो इससे कह सकते हैं कि नुकलेर अटैक जैसा महोला हो जाएगा क्योंकि इतनी ज़्यादा तबाही हो जाएगी वहां पर तो इसको लेकर एक रिजोलुशन पास करना था भारत ने का कि हम भी बेटा यानि वह तो देखे बाप का तो पीछा करेगा यानि पाकिस्तान वह भी कह रहा है कि देखे हम भी नहीं आएंगे किसी के साथ हम भी किसी में मत्दान नहीं करने वाले हम किसी के बारे में नहीं बोलने वाले क्योंकि अभी EU ने यानि European Union ने पाकिस्तान के ओपर पाकिस्तान मंत्री जो है वो रूस जाकर अपने रिष्टे सुधारने लगा हुआ है तो अगर यहां पर कुछ बोल दिया तो यहां रूस से मामला खराब हो जाएगा और अब नहीं बोला तो वह यह FATF के तैत अल्रेडी ग्रेलिस्ट में डला हुआ है यहां पर इसको और जाधा सेंक्सिन जेलने पड़ेंगे तो यह पिसा हुआ है लेकिन यह भारत का पिछलोग हुआ पड़ा है कि आपने क्या भारत को कहा भारत के उपर प्रेसराइज करने की मांग की यह बात वहां के यानि पाकिस्तान के जो प्राइम इनिस्टर है इमरान खान के दोरा एक एक रैली के दोरान यह बोली गई है कि यू जो है हमको लेटर लिखकर भेज रहा है कि आपको रूस के खिलाब कुछ बोलना है क्या यू ने भारत को कोई लेटर लिखा पूछा कहा उनके उपर यह दबाव बनाने की कोश्य की तो यह कह सकते हैं कि देखे तुमारी मानवा अधिकार परशिद के बारे में बात कर लेते हैं इसका निर्मान कब हुआ इसमें कितने सदस्य हैं कैसे कैसे काम करती हैं भारत इसमें सदस्य है या नहीं है तो इसमें चुनाव कैसे होते हैं सारी बातों की चर्चा हम कर लेते हैं देखे मानवा अधिकार परशिद परणाली के भीतर एक अंतर सरकारी निकाय है मतलब बोले तो यह UN है UN की एक शाखा है Human Rights Council clear हो गए यहां पर और यहां पर इसका काम क्या होता है कि इसने ठेका या बेडा उठा रखा है कि दुनिया में जितने भी जो देश है UN के अंदर उनके वहां पर Human Rights को मतलब उनसका परचार परसार करना उनको मजबूत करना इसकी इसने जिम्मेदारी ले रखिया Human Rights Council ने clear हुआ अब इसकी स्थापना कब हुई थी इसका गठन हुआ था 2006 में श्रुंक राष्ट महासभा के द्वारा इसकी गठन किया गया था और इसने मानवा अधिकार पर क्या पहले कोई हुआ नहीं करता था कि UN के अंदर हाँ हुआ करता था Human Rights ओलड़ी यहां पर एक Council यह Commission हुआ करती थी उसकी जगह पर यह आया है और इसका एक Office of the High Commissioner for Human Rights जो जिनेवा के अंदर है इसका मुख्याले है यहां पर और इसके द्वारे इसका काम संभाला जाता है clear हुआ फिर इसके सदस्य केते हैं देखे यह 47 seats है Human Rights Council के अंदर 47 seats ऐसे divide के हुए है कि अफरिका देशों के लिए 13 seats है Asia ही परांतों के लिए Asia ही परसांत देशों के लिए कितनी है 13 seats है Latin America और Caribbean देशों के लिए 8 seats है और पश्चिम यूरोपिय और अन्ने देशों के लिए 7 seats है पूरवी यूरोपिय देशों के लिए 6 seats है और यहां पर जब इस seat के लिए उपर किसी भी उमिदवार को चुना जाता है तो उसका कारेकाल जो है वो 3 साल के लिए होता है लगातार 2 बार वो कारेकाल सेवा में रह सकता है मतलब कि 6 साल वो 1 साथ चुना जा सकता है 1 साथ नहीं मतलब कि 1 बार 3 साल के लिए चुना गया है लगाता 2 term पूरी कर सकते हैं लेकिन 2 term पूरी होने के बाद तीसरी term में वो नहीं आ सकते हैं वो चुनाओ में हिस्सा नहीं ले सकते हैं इसका प्रोसीजर और मेकेनिजम क्या रहता है देखें इसका एक universal periodic review है यानि UPR universal periodic review यानि UPR इसका काम क्या होता है कि दुनिया बर के जितने भी UN के अंतर जो देश शामिल है वहाँ पर जाकर देखे कि मानवादिकारों की स्थिती कैसी है यह यह human rights की स्थिती कैसी है उनके बारे में report त्यार करें इनकी एक advisory committee भी है जहां पर यह think tank के रूप में काम करते हैं और बताते ह यह शिकायत दर्ज करा सकते हैं फिर यहां पर एक swing trust की विशेश परक्रिया है जिसके अंदर विशेश परतिवेदक विशेश यानि expertise है यहां पर जिनके अंदर कोई अपनी field के अंदर expert है जो अलग-अलग देशों के अंदर काम कर रहे हैं वहां पर different different मुद्दे उठा रह हैं निगरानी कर रहे हैं सारा काम करने का यह काम करते हैं तो यह किसके अंदर आता है यह स्विशेश परक्रिया के अंदर काम करते हैं तो यह procedure और mechanism हो गया इसका इसके अलावा मुद्दे के हैं देखिए यह तो हो गया इसका काम कि human rights का उलंगन ना हो उनकी help करना लेकिन इससे related issues भी हैं issues कैसे कि यहां पर आपने ऐसे लोगों को सदस्यता दे रखिया जो already जिन्होंने human rights का उलंगन कर रखा हैं मतलब कि भया आपने एक ऐसे वेक्ति को कानून बनाने के लिए कानून बना ले के लिए चुन रखा है जिसने दुनिया भर के कानून तोड रखा है भया इसीने murder कर रखा है इसीने kidnapping कर रखिये यहीं लोगों से वसूली करता है लोगों को डराता है धमकाता है यह तो इसने सारे कानून तोड़ने की हदें कर रखिये आप उसी को बोल रहे हो जाकर कानून बना लीजिए जैसे कि यहां पर आपने कुछ ऐसे देशों को human rights का मतलब की favor करने के लिए चुन रखा है जहांपर उनके देशों में खुद human rights हो रहा है human rights का उलंगन हो रहा है जैसे चीन हो गया क्यूबा, itria, ruse, venezuela ऐसे देश होगे जहांपर माना अधिकारों का खुले आम हनन हो रहा है, उनको दबाया जा रहा है, बावजूद इसके है कि यह परिशद में शामिल है, तो यह चीज एक तरीके से बताती है कि आप कितने ज़्यादा serious है human rights को लेकर, दूसरी बात यह, आपका जो है वो ऐसं ज़्यादा के आती है कि यह जो है, वो human rights का उलंगन कर रहा है, इतने ज़्यादा आपने इसके खिलाफ resolution पास के, लेकिन कुछ नहीं कर पाए, एक तरीके से जैसे UN का अब नाम कैसे सामने आ रहा है, कि बिना दान्त वाला एक शेर है, वह यह सिरुफ और सिरुफ किताबों के लिए हैं, जिनके लिए हमें बस पढ़ना पड़ता है, नंबर आ जाए, वरना काम कुछ का है नहीं, सेम ऐसे ही, यहां पर human rights का भी हो रहा है, आपने इतने सारे देश तो ऐसे शामिल कर रहे हैं, इसके अंदर जो ओल्री human rights का उलंगन कर रहे हैं, और जिनके खिलाफ human rights जो इसके अंदर शामिल हो गया है, भारत के बारे में बात कर लेते हैं, भारत जो इसका सदश्य है, एक जनवरी 2019 को सदश्य था हासिल की थी, तीन साल के लिए भारत के पास रहेगी, दूसरी बात बात करें, तो भारत ने अभी हाली में क्या किया है, 2020 की, अपनी national human rights ने, भारत के national human rights ने एक report पेश की है, इसमें इस संगठन के अंदर ही clear हुआ, और अभी क्या हुआ है, EIA, यानि Environment Impact Assessment, इसने एक पत्र, यानि एक आंकलन निकाला था, एक assessment किया था, प्रेवर्ण के उपर, जिसके लेकर चिंता व्यक्त की गई थी, कि भारत में प्रेवर्ण वो कहीं न कहीं रूस का समर्थन कर रहा है, directly नहीं कर रहा है, indirectly कर रहा है, किसी भी committee, international committee के अंदर, commission के अंदर, वो मतदान करने से बच रहा है, या जाहीं नहीं रहा है, साव्त वर पर कहा रहा है कि देखी भई, आप लोगों को बैट कर इस बात को सुल्जाना होगा, obviously भा आज किसी दूसरे देश के इशू के उपर बोलना शुरू किया तो दूसरे देश को ये राइट्स मिल जाएंगे कि वो भी हमारे देश के इंटरनल मामलों के उपर बोलना स्टार्ट कर दे तो ये भारत की बहुत सोची समझी चीजें हैं जो बहुत अच्छे से जाए भी रही है और भारत को ऐसे ही कि नूटरल रहकर एक्स्टेंड लेना होगा कि हम किसी भी ग्रूप में शामिल नहीं हैं उमीद करता हूँ कि ये सारी बाते आपको समझ में आ गई होगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ जादा ही पसंद आ गए हैं तो शेर कर सकते हैं वीडियो को एस वेल आज चैनल को भी और वीडियो की जो पीडियोफ है वो आप लोगों को दिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलिग्राम का लिंक दिया मिल जाएगा तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं तो बस आज के लिए इतना थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो